तो फाइनली नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आदित्य आनंद, स्वागत करता हूं आप सभी का Designing Mantra में। एक और नई वीडियोस मैं आप सभी के लिए लेकर आ चुका हूं, जिसके अंदर आज हम बात करने वाले हैं Government of India के Internship प्रोग्राम के बारे में। आप सभी ने NITI AYOG का नाम तो जरूर सुना होगा, जो कि Government of India की ही ऑफिशियल साइट है, जिसके अंदर आपको टाइम टू टाइम यहाँ पर Internship की अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की जाती है, वो भी बिल्कुल फ्री में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में बात करने वाले पूरी Applying Process के बारे में, कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे आपको Internship के लिए अप्लाई करना है और कैसे आपको अपने एप्लीकेशन को यहाँ पर ट्रैक करना है। आप सभी को मैं बता दूं, यहाँ पर मैंने एक वीडियोस पहले भी बना रखा है, जिसके अंदर आप सभी को मैंने बताया कि इस टाइप के Internship को अप्लाई करने के लिए बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं जिन्हें आपको फॉलो करना होता है। तो उस वीडियो की भी लिंक मैंने आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है, एक बार जाकर के जरूर चेकआउट कीजिएगा। तो फाइनली बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है Government of India के साथ डायरेक्टली आपको यहाँ पर Internship करने का मौका मिल जाता है। अगर आप सेलेक्ट होंगे तो डायरेक्टली आपको आईएएस, आईपीएस या फिर किसी बड़े ऑफिसर के साथ काम करने का यहाँ पर मौका मिलेगा। लेकिन कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होती है, यहाँ पर मैं आपको थोड़ी सी रूल्स बता देता हूँ। आप लोग इस टाइप के Internship के लिए हर महीने के एक तारीख से लेकर के दस तारीख तक ही अप्लाई कर सकते हैं, उसके बाद आप लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसी के साथ जिस भी Internship के लिए आपको अप्लाई करना है, आपको कम से कम छह महीने पहले आपको अप्लाई करना होगा और Internship के दो महीने पहले तक आपको अप्लाई करना होगा। तो आप देख सकते हैं बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन हो सकता है आप लोग कंफ्यूज हो जाइएगा, इसलिए मेरी रिकमेंडेशन रहेगी मेरे पुराने वीडियोस को जरूर देखिएगा, जहां पर मैंने सारी बातें आपको अच्छे तरीके से समझाई है। लिंक मैंने आप सभी को डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दिया है। सो आप फाइनली पूरी बात करने के लिए सीधे चलेंगे अपने लैपटॉप स्क्रीन की तरफ, जहां से मैं आप सभी को रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के बारे में बता पाऊंगा, लाइव यहां पर दिखा पाऊंगा। लेकिन उससे पहले यहां पर छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। तो फाइनली हम लोग यहाँ पर ऑफिशियल साइट पर पहुंच चुके हैं NITI AYOG के, जो कि नेशनल पोर्टल ऑफ इंडिया है, जिसके अंदर आपको Internship की अपॉर्चुनिटी यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। एक इस टाइप की वेबसाइट की डैशबोर्ड आपको देखने को मिल जाएगी, जिसके अंदर Internship से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं अंडर ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट कोई भी स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अगर बात करें यहाँ पर क्या क्या चीजें आपको देखने को मिल जाएगी, तो सबसे पहले आपको अप्लाई here का एक बटन दिख जाएगा, यहाँ पर एक टेक्स्ट दिखेगा, जिसके थ्रू आप लोग यहाँ पर एप्लीकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, Internship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब बात आती है ट्रैक your application. एक बार अगर आपने यहाँ पर अप्लाई कर दिया, उसके बाद आप लोग अपने एप्लीकेशन को यहाँ से ट्रैक कर सकते हैं। इनकेस अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप लोग डायरेक्टली यहाँ पर जाकर के मेल भी नहीं कर सकते। इसी के साथ डाउनलोड गाइडलाइंस को भी आप लोग डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। वैसे इस डाउनलोड गाइडलाइंस को मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप पर भी भेज दिया, अगर आप लोगों ने ज्वाइन कर लिया है तो आप लोगों को ये वहां पर मिल जाएगा, एक बार इसे भी आप लोग देख लीजिएगा। सो फाइनली आज के इस वीडियो में डायरेक्टली बात करते हैं आपको अप्लाई कैसे करना है। तो सिंपली आपको अप्लाई here का एक टेक्स्ट दिख जाएगा, जिस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक एक्सटर्नल वेबसाइट पर ले जाएगा, आपको ओके पर क्लिक करना है। उसके बाद आप देखेंगे एक न्यू पेज खुलकर सामने आएगा। वैसे यहाँ पर फॉर्म आ जाता है लेकिन आज नहीं आ रहा है, तो इसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा, अप्लाई ऑनलाइन का यहाँ पर एक ऊपर में आपको टेक्स्ट दिख जाएगा, जिस पर आप जब क्लिक करेंगे ये रेड हो जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपका फॉर्म यहाँ पर खुलकर आ जाएगा, लेकिन आप देखेंगे इसमें पहले से डाटा यहाँ पर फिल है, ये सारी डमी डाटा है जो आपको बस ये बताने के लिए दिया गया कि इस टाइप से आपको यहाँ पर भरना है, ये सारे फील्ड यहाँ पर मैंडेटरी होने वाली है। तो आपको सारे डाटा को अच्छे तरीके से फिल करना है। मैं एक एक करके आपको बताऊंगा किस टाइप से आपको यहाँ पर सारे डाटा को फिल करना होगा।
तो फाइनली ये एप्लीकेशन फॉर्म है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होने वाला है वीडियो का, इसे आप लोग यहाँ पर स्किप मत कीजिएगा, वरना हो सकता है आपके यहाँ पर सिलेक्शन नहीं हो, क्योंकि यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझनी होगी। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, आपको अपनी नेम को यहाँ पर डालनी है, first name, last name, father's name, address, contact number, pin code, email ID. Email ID बिल्कुल सही डालिएगा, डेट ऑफ बर्थ भी आप लोगों को बिल्कुल सही डालना है। तो ये तो नॉर्मल इन्फॉर्मेशन थी। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो कि स्टार्टिंग फ्रॉम ट्वेल्थ ऑनवर्ड है, जो कि ट्वेल्थ से यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगी। पहला आपको यहाँ पर सेकेंडरी, सीनियर सेकेंडरी आपको यहाँ पर सेलेक्ट किया हुआ पहले से मिलेगा, इसे आपको ऐसे ही छोड़ देना। यहाँ पर आपको ट्वेल्थ की डिटेल्स डालनी है, डिसिप्लिन सब्जेक्ट, जैसे मेरा अगर साइंस है तो मैंने साइंस डाला, किस बोर्ड से आए, किस यूनिवर्सिटी से आए, कोई भी एक चीज़ आप यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट है ईयर ऑफ ज्वाइनिंग। ये सारी ईयर ऑफ ज्वाइनिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसी से ये डिसाइड होगा कि आपकी एप्लीकेशन यहाँ पर सेलेक्ट होगी या फिर नहीं, इसलिए यहाँ से वीडियो को बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा। तो आप लोग देख सकते हैं ईयर ऑफ ज्वाइनिंग मैंने जुलाई 2014 डाला है। कब मैंने कंप्लीट किया, ईयर ऑफ कंप्लीशन यहाँ पर मई 2016 है, इसी के साथ कंप्लीट है ये। तो यहाँ पर मुझे कितने परसेंटेज आए, 82 है। उसके बाद मैंने बीसीए किया। अगर आपने यहाँ पर कोई और भी सब्जेक्ट से यहाँ पर ग्रेजुएशन कर रखा है, जैसे कि बहुत सारी ऑप्शन है, तो आप लोग उसे चूज कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने बीसीए किया तो मैंने बीसीए को चूज किया। कंप्यूटर साइंस मेरा डिसिप्लिन है, जो भी आपकी डिसिप्लिन है आप उसे यहाँ पर डालिएगा। इसके बाद किस यूनिवर्सिटी से क्या मैंने, तो मैंने यहाँ पर नाम लिख दिया डॉक्टर जाकिर हुसैन। कब से मैंने स्टार्ट किया, तो जुलाई 2016 से मैंने स्टार्ट किया और मेरे यहाँ पर खत्म अगस्त 2019 में हुआ। क्योंकि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो भी ग्रेजुएशन की कोर्सेज होती है वो तीन साल की होती है, तो यहाँ पर मैंने उस टाइप से यहाँ पर सारी चीज़ों को फिल कर दिया। उसके बाद ये मेरा कंप्लीट हो चुका था, कितना मुझे परसेंटेज है इसे मैंने यहाँ पर फिल कर दिया। उसके बाद अगर आपने यहाँ पर कोई और भी कोर्सेज किया है, जैसे कि अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, किसी और सब्जेक्ट से किया है, यहाँ पर बहुत सारा सब्जेक्ट है, आप लोग उसे यहाँ पर फिल कर सकते हैं। एमबीए किया है तो उसे भी आप लोग फिल कर सकते हैं, एमटेक किया है, एमएससी किया है, कुछ भी अगर आपने किया तो आप लोग उसे यहाँ पर फिल कीजिएगा। जो भी आपका यहाँ पर डिसिप्लिन होगा उसे आप लोग यहाँ पर सेलेक्ट कीजिएगा। डिसिप्लिन में अगर क्या डालना आपको अगर ये पता करनी है तो मेरे पुराने वीडियोस को देखिएगा, मैंने बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर सारी चीज़ों को बताया। अगर आपको डिसिप्लिन या सब्जेक्ट में कंफ्यूजन होगी तो पुराने वीडियोस को जरूर देखिएगा एक बार जाकर के। किस यूनिवर्सिटी से क्या मैंने यहाँ पर सारी चीज़ों को मेंशन कर दिया है, कब से कब तक मैंने क्या, यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट ये चीज़ यहाँ पर रखती है। तो यहाँ पर अब इंपॉर्टेंट क्या, जो भी आपकी लास्ट एजुकेशन होगी आप देखेंगे यहाँ पर मैंने अगस्त 2020 से स्टार्ट किया और जुलाई 2023 में मेरा यहाँ पर कंप्लीट हो गया। अगर आपका परस्यूइंग है तो आप लोगों को यहाँ पर परस्यूइंग में डालना है। इसी टाइप से आपको यहाँ पर सारी डाटा को फिल करना है। आप देखेंगे अगर आपका परस्यूइंग है तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा ईयरली। अगर आप लोगों को यहाँ पर मार्कशीट दिया जाता है तो उस हिसाब से आपको ईयरली सेलेक्ट करना है और यहाँ पर अपने मार्क्स देने हैं। अगर आप लोगों को यहाँ पर सेमेस्टर वाइज देना चाहते हो तो सेमेस्टर वाइज भी आप लोग यहाँ पर मार्क्स को दे सकते हैं। लेकिन मेरा यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है, इसलिए मैं इसे यहाँ पर कंप्लीटेड पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान रखिएगा, जो भी आपकी लास्ट एजुकेशन आपकी अगर जुलाई में कंप्लीट हो रही है, जुलाई 2023 में कंप्लीट हो रही है, तो आपको यहाँ पर जो भी डिजायर्ड मंथ ऑफ internship है वो आपको अगस्त 2023 करना है, क्योंकि जुलाई में तो आपकी कंप्लीट हो रही है। या फिर यहाँ पर अगर आप लोग लास्ट सेमेस्टर में तो आप लोग को यहाँ पर ऑप्शन भी दिख जाएगी, आप लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं जून, मई, जुलाई, अगस्त, सितंबर। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर डिजायर्ड मंथ सेलेक्ट करना है। तो मेरे केस में यहाँ पर मैं कंप्लीट कर रहा हूँ जुलाई के मंथ में, इसलिए मैं यहाँ पर सेलेक्ट करने वाला हूँ अगस्त। अगर आपके केस में अगर आपकी परसुइंग है तो आपकी कब कंप्लीट होगी, जब भी आपकी कंप्लीट होगी उसके बाद ही आप लोग यहाँ पर Internship के लिए सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एरिया ऑफ इंटरेस्ट बहुत सारी यहाँ पर आती है। मैंने यहाँ पर डाटा मैनेजमेंट एंड एनालिसिस को चूज़ किया क्योंकि मेरी यहाँ पर कंप्यूटर साइंस की फील्ड है। आप, आप लोग यहाँ पर कई और भी सारे फील्ड को चूज कर सकते हैं। जो भी आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसके हिसाब से यहाँ पर ट्वेंटी अलग अलग एरिया ऑफ इंटरेस्ट होने वाली है, तो इसे आप लोग यहाँ पर चूज कर सकते हैं। इसके बाद डेट यहाँ पर ऑटोमेटिक उठकर आ जाएगा, आज एक तारीख है। प्लेस ऑफ सबमिशन, जिस भी प्लेस में करंटली आप लोग हैं उसका बस यहाँ पर आप लोगों को सिंपली नाम डाल देना है। नाम डालने के बाद आप लोगों को यहाँ पर देखना है, प्रीव्यू पे क्लिक करना है। इनकेस अगर कोई भी गलती आपसे रह गई हो तो आप लोग उसे यहाँ पर ठीक कर पाएंगे। तो फाइनली जैसे ही आप लोग यहाँ पर प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे, एक न्यू पेज खुलकर सामने आएगा जिसके अंदर सारी इन्फॉर्मेशन आपके उठकर आ जाएगी। यहाँ पर एक बार आपको अच्छे तरीके से चेक कर लेना। इनकेस अगर कुछ भी गलत हो गया तो आप लोग यहाँ पर एडिट पर जाकर के क्लिक कर सकते हैं और सारी इन्फॉर्मेशन को फिर से यहाँ पर फिल कर सकते हैं। लेकिन मेरी रिकमेंडेशन यही रहेगी कि एक बार में सारे फॉर्म को अच्छे तरीके से फिल करें, पहले बार में आप लोग चेक कर लो, उसके बाद ही प्रीव्यू करें। प्रीव्यू करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर सारी चीजें आ चुकी है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, अपने रिज्यूमे को यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो फाइनली हमने यहाँ पर रिज्यूमे को अपलोड कर दिया, जिसकी यहाँ पर पीडीएफ फाइल होनी चाहिए, लेस देन फाइव एमबी होनी चाहिए। उसके बाद आपको यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन में जाकर के एग्री कर देना है। उसके बाद सिग्नेचर आपको यहाँ पर एक डिजिटल सिग्नेचर अपनी डालनी होगी। उसके बाद आपको फाइनली यहाँ पर सबमिट कर देना है। लेकिन एक बार मैं आपको फिर से कहूँगा, सारे इन्फॉर्मेशन को सही तरीके से देखने के बाद ही आप लोग यहाँ पर आगे बढ़िएगा और यहाँ पर सबमिट के बटन पर क्लिक कीजिएगा। तो फाइनली हमारा सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर सही है, तो हम लोग यहाँ पर सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे। सो फाइनली जैसे ही सारी इन्फॉर्मेशन आपके यहाँ पर सबमिट हो जाएगी, आपकी फॉर्म सबमिट होगी, आपको यहाँ पर एक मैसेज भी शो हो जाएगा, your application is submitted successfully, kindly note down your registration number. जो भी आपके रजिस्ट्रेशन नंबर इसे आपको नोट डाउन करके रखना है, क्योंकि आगे के प्रोसेस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो रजिस्ट्रेशन नंबर को बिल्कुल अच्छे तरीके से आप लोग यहाँ पर रखिएगा। इसी के साथ आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं प्रिंट का भी आपको ऑप्शन मिलेगा, इसे आपको प्रिंट निकालकर जरूर रख लेना है। तो सबसे पहले दो काम आपको क्या करना है, आपको अपने रजिस्ट्रेशन नंबर रख लेना है, उसके बाद प्रिंट आपको निकाल कर रख लेना है। और भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, इसलिए मैंने आपको बार बार कहा कि आप लोग पुराने वीडियोस को जरूर जाकर के देखिएगा, जहां पर आपको ये सारी चीजें पता लग जाएगी क्या चीज इंपॉर्टेंट है, क्या आपको करना है और क्या आपको नहीं करना है। तो कुछ इस तरीके से हमारा फॉर्म यहाँ पर सबमिट हो चुका। अब बात आती है अपने एप्लीकेशन को हम लोग कैसे ट्रैक करेंगे। तो फाइनली एप्लीकेशन को ट्रैक करने के लिए आपको क्या करना है, इसी ऑफिशियल साइट पर पहुंचना है, जहां पर आपको ये डैशबोर्ड दिखेगा। ट्रैक your application status पे जाकर के क्लिक करना है। तो फाइनली अभी हमारा कोई भी रिकॉर्ड फाउंड नहीं हो पाया है, क्योंकि आप देखेंगे यहाँ पर मैंने अभी तुरंत ही इस एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट किया है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग सारे इन्फॉर्मेशन को यहाँ पर फिल कर सकते हैं। लेकिन एक और यहाँ पर प्रॉब्लम आप सभी को हो सकती है, मैं बता दूं, अगर जैसे ही आप लोग यहाँ पर प्रीव्यू के बटन पर क्लिक करेंगे तो कभी-कभी क्या होता है कि यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम होती है नेटवर्क इशू के कारण, हाई ट्रैफिक के कारण आप लोग इस पेज पर नहीं पहुंच पाइएगा। तो आपको दो तीन बार अगर दो तीन बार अगर आप लोग ट्राई कीजिएगा तो आपका ये पेज एक बार खुल जाएगा। पेज को खुलने के बाद आप लोग सही तरीके से सारे इन्फॉर्मेशन को फिल करके चेकआउट करके यहाँ पर आप लोग इस, इस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं।
तो फाइनली आज के इस वीडियो में मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी, कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या रजिस्ट्रेशन प्रोसेस होने वाला है, क्या Applying Process होने वाला है। लेकिन फिर से मेरी रिकमेंडेशन यहाँ पर यही रहेगी कि एक बार अप्लाई करने से पहले आप लोग मेरे पुराने वीडियोस को जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि जो भी सारे रूल्स एंड रेगुलेशन है सारे डिटेल्स मैंने उस वीडियोज में आपको बताया है। इसी के साथ अगर थोड़ी सी भी आपको कंफ्यूजन रह जाती है, कोई प्रॉब्लम आती है तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं। इसी के साथ मेरे टेलीग्राम चैनल को भी जरूर ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आप लोगों को ऐसे ही छोटी बड़ी अपडेट रोज मिलती रहेगी। इसी के साथ उम्मीद करूंगा आज की वीडियो आप सभी को इन्फॉर्मेटिव लगी हो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में।